नमस्कार दोस्तो स्वागत आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल गरीब राजा बनपुण जीरो पर दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जुलाई इंटरसेप फॉर्म पर दोस्तो जो आपका जलाई इंटरसेप फॉर्म है जो आपको अगस्त के फर्ष्ट बीक में अप्लोड करना है तो उसे किस प्रकार बनवाना है उसमें किस चीज का यूज लेना है फॉर्मेट को एंड उसका फॉर्मेट नया अपडेट है जो कौन सा आया है उसको complete detail हम इस वी अपने वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं लेकिन दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड पहला आइकन को प्रेस कर लेना तो चलिए सुरू करते हैं हुआ है दोस्तो सबसे पहले मैं आपके लिए बताता हूं कि आपका जो फौर मैं मंतली आप जो इंटरसिक्ट के लिए बनाते हैं तो आपको कहीं भी फॉर्मेट को चेक करने की जरूत नहीं है आपको क्या करना अपने phone के SSID को open करना है और आपको जो employment वाला option है उसे यहां से open कर लेना है open करने के बाद में आपका जो form है जहां से आप अपना attendance वाला option आता है वहां पर आप अगर attendance detail चेक करते हैं तो आपको attendance में अभी बरतमान में कोई भी show नहीं हो रहा इस पर यहां आप देखेगा आपको पता होगा अगर आप phone से upload करते हैं इस जगह पर आपके लिए एक format दिया जाता है कि upload जो आपका joining attendance letter है इस परकार का होना चाहिए दोस्तों आपको जैसे कि मैं यहां पर दिखाता हूँ joining letter को open करके यहां पर दिया गया प्लीज upload file between 100kv to 2me इसी परकार इसके उपर एक आता है आपके लिए जो आपका format आता है कि यहां पर view and download याने कि आपका attendance letter आएगा इस परकार से आप उसे देख सकते हैं इंड डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों यहां पर क्या करना आपको जो यह दिया गया है इसी आदार पर attendance आपका दिया जाएगा उसको यहां पर open करना download करने के बाद में और उसे देखना कि आपका किस परकार का format दिया गया है दोस्तों यहां से बिवाग ने सीधा कहा है कि आपके जो format है form में है उसी को आपको form को apply करना है आपके attendance के अंदर इस format को यहां से open करना है end open करने के बाद में देख लेना अगर आप खुद करते हैं तो आपको यह format image से कई से भी print करके निकालना है दोस्तों यहां से निकालने के बाद में अब आप इसे किस परकार बढ़ सकते हैं इसमें अगर आप फिल करते हैं उससे पहले इसमें जो आप जो भी अपनी detail फिल करते हैं इसको किस प्रकार बरना है सही तरीके से, कौन सा पेन यूज में लेना है, आपके लिए में एक बार फॉर्मेट ओपर करके दिखाता हूँ, उसमें बता दा हूँ, step by step आपको इसको किस प्रकार से बरना है, तो दोस्तों यहां से देखिए, आप स्क्रीन पर सबसे पहले आप आपको यह forward दिखाई दे रहा होगा, इसके अंदर सबसे उपर आपका आगा कारलायला के नाम, दोस्तों जहां पर आपकी इंटरसिप चल रही है, उसका यहां पर कारलायला का नाम आ जागा, इसके बाद में आप देखते है, second point क्रम संख्या, दोस्तों यहां पर क्रम संख इंट आपका सबसे important point आता है, इसमें आपकी पंजियन संख्या, दोस्तों आपका जो form है, उसमें आपकी जो application नमर होती है, पंजियन संख्या, वही रहता है, इसका इसमें वो डाल देना है, अब आपको इसमें अपना date इसके अंदर डालनी है, दोस्तों यहां पर आपने जैसे एक जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक किया है, तो आपको इसमें 31 जुलाई यहां से date डालनी है, इसके बाद में आगे इसमें अगर आप देखते हैं, तो आपको इसमें देखनी है, आपकी उपस्तिती, यहां से अगर आपने एक वी दिन की छुट्टी ली है, संडे या गवर्मेंट की चुट्टी के अलावा तो ही आपको इसमें अपनी जो चुट्टिया है, वो इसमें धर्ज करनी है, इसके अलावा यहां पर आपको इसमें जीरो ही इसमें दिखानी है, दोस्तों आप अगर इस परकार इसमें दिखाते हैं, तो आपका यहां से फॉर्म पर लिखा हुआ जरूर होना चाहिए कि यह प्रमापत्र केवल बिरोजकरी बत्त प्राप्त करने के लिए मानने इसके आदार पर हम किसी भी अन्य नोक्रिया प्राथ मुत्ता में यहां दावाया क्लेम नहीं किया जा सकता यह गहरे जो ब्लैक कलर आता है उसमें आपका यह ल क्लिट फॉर्मेट इसमें हो सके तो आप उनका मुवाइल नमर भी यहां पर लिख सकते हैं तो दोस्तों यह कमने डिटेज इसके अंदर होने चाहिए तो इस परकार अगर आप अपने फॉर्मेट बनाते हैं तो आपका फॉर्मेट बिल्कुल सही होगा आप उसमें कुछ भी कमी यहां से निकाल नहीं सकते हैं तो दोस्तों आपको जानकारी केस लहीं हमें कमेंट करके बता देना वीडियो अच्छी लगी तो प्लिए वीडियो को लाइक करने हमारे चैनल को सुस्क्राइब करने मिलते अंगली वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद अगर वीडियो को लाइक एंड कमेंट करना ना वुले सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल गरीव राजा 1.0 को और लेटेस्ट अपरेट पाने क्लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना वुले